नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं NBC 24। बिहार में बीजेपी ने की खुले में नमाज पढ़ने पर रोक लगाने की मांग। भड़क गए Nitish Kumar, बोले ये सब बेकार की बात है। गुरुग्राम में खुले में नमाज पढ़ने को लेकर पिछले कई महीनों से विवाद चल रही है। कई हिंदूवादी संगठन इसका विरोध कर रहे हैं। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने भी इसका विरोध किया है। इधर बिहार में भी बीजेपी के विधायक हरिभूषण ठाकुर ने भी खुले में नमाज पढ़ने पर रोक लगाने की मांग कर दी है। इस मामले में जब मुख्यमंत्री Nitish Kumar से पूछा गया तो वे भड़क गए। सोमवार को पटना में जनता दरबार कार्यक्रम के बाद मुख्यमंत्री पत्रकारों से बात करते हुए एक प्रश्न का उत्तर में उन्होंने कहा कि कहीं कोई पूजा करता है, कहीं कोई गाता है, सबका अपना अपना विचार है। मुख्यमंत्री ने कहा, इन सब बातों का कोई मतलब नहीं है। इन सब चीज़ों में हम ऐसा मानकर चलते हैं कि सबको अपना ढंग से करना चाहिए। उन्होंने कहा कि कोरोना गाइडलाइन के दौरान कोई बाहर नहीं जा रहा था, सभी लोग हमारे लिए एक समान थे। इन सभी टॉपिक पर चर्चा का कोई मतलब ही नहीं है, सभी लोग अपने ढंग से चलते हैं। इन सब चीज़ों को मुद्दा बनाना ठीक नहीं है, हम लोगों के लिए इसका कोई मतलब नहीं। उल्लेखनीय है कि भाजपा के विधायक हरिभूषण ठाकुर ने पिछले दिनों हरियाणा की तर्ज पर बिहार में भी खुले में नमाज पढ़ने पर रोक लगाने की मांग की थी। उन्होंने कहा कि खुले में नमाज पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। बता दें कि हरिभूषण ठाकुर बचाओ हमेशा अपने बयानों की वजह से चर्चा में रहते हैं और आए दिन वह बीजेपी विधायकों को निशाने पर ले लेते हैं। कुछ दिन पहले ही उन्होंने Nitish Kumar को लेकर भी एक बयान दिया था कि Nitish Kumar को बिहार में शराब लागू कर देनी चाहिए, क्योंकि शराबबंदी से माफिया पनप रहे हैं और उनको हम नेताओं का सहारा मिल रहा है। हरिभूषण ठाकुर बचाओ हमेशा ऐसे बयानों की वजह से विवाद में रहते हैं। अब एक नए विवाद में घिर गए हैं। मुसलमानों को लेकर इस तरह की बयान देने से बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar नाराज हो गए हैं और उन्होंने कहा कि इस तरह की बातें करना बेकार है, क्योंकि Nitish Kumar ने अपने आप को अल्पसंख्यक का बड़ा नेता बताया है और उनकी गठबंधन का हिस्सा है बीजेपी, और बीजेपी के विधायक का इस तरह का बयान देना कहीं ना कहीं Nitish Kumar के लिए नागवार गुजर रहा है। अब देखने की ये बात होगी कि हरिभूषण ठाकुर बच्चन के इस बयान पर शीघ्र नेतृत्व का क्या फैसला लेते हैं। आपको बता दें कि जब पत्रकारों ने Nitish Kumar से पूछा तो उन्होंने साफ कह दिया कि इन सब बातों का कोई मतलब नहीं है। इन सब चीज़ों में हम ऐसा मानकर चलते हैं कि सबको अपने ढंग से करना चाहिए। इन सब छोटी चीज़ों का कोई मुद्दा बनाना ठीक बात नहीं है। हम लोगों को इससे कोई मतलब नहीं है। अब ये तो देखने की बात होगी कि इस बात का आगे क्या चर्चा होता है। खुले में नमाज पढ़ने की रोक मानी जाती है या नहीं, ये तो देखने की बात हुई। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें NBC 24। धन्यवाद।